प्रणाम साथियो मैं राम निवास गिरी आज आपके सामने मुलाधार के विशे में हम जिकर करेंगे मुलाधार क्या है? मुलाधार चक्र जो है वो हमारे सड़ चक्रों में सबसे एहम क्यों है? मुलाधार के अंदर ऐसी कौन सी सक्ति है जो हमें सबसे पहले मुलाधार पे ही जाना होता है मुलाधार से ही हमारी सकती जागरित होती है तो साथियो मैं आपके सामने सुरू करता हूँ आप किरपा करके थोड़ा ध्यान से समझ ये मेरी बात को और जहां पर भी आपको कहीं तरूटी लगे तो इसके लिए मुझे आप कॉमेंट्स कर सकते हैं और हो सके अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो का आगे सेयर भी करिए और सबस्क्राइज भी करिए क्योंकि आप केसे योग से ही मैं काम कर पाता हूँ आगे चल पाता हूँ आपके आपको जो मारक दरसन है मुझे भूत प्रेड़ना देता है भूत ताकत देता है अगर आप मेरे किसी भी वाक्या से कहीं पर भी असंतुस्थ हैं तो मुझे किरपा करके आप कॉमेंट करिए और मैं जरूर आपका जवाब देंगा तो साथियों आज हम जिकर करते हैं मुलाधार का मुलाधार हमारी वो सक्ति है जो हमारे पूरे जीवन को संचारित करती है हमारी सक्ति को संचारित करती है हमारी उर्जा को संचारित करती है देखिए जैसे हिमाले में एक परवत के उपर एक बरप का कन पिंगल के जल बनके औ ऐसे ही जो हमारे मूलधार के अंदर जो सकती है वो हमारे सैस्रार तक आती है और वो धीरे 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 उसमें उपर के और आती आती है जो के हमारी इडा और पिंगला यानि कि जो हमारा चंद्रसवर है हमारे सूर्य सवर है यह दोनों नाडियां इडा और पिंगला कहलाती है तो शुष्मन्ना जो नाड़ी है उसके जो मुख है वो निचे है और कुंडलीनी उसके तीन लपेटे लगाके अपना मुख पूच के अंदर दबाके उसमें सोई हुई है तो इस मुलाधार को ही हमें योग में जगाना होता है और बगैर जब तक मुलाधार व्यक्तिकर नही नहीं होती शिद्धी का मतलब है किवह कहीं पे भी एपने रोगों से छुटकर नहीं पाता अपनी अंतर आत्मां की और अगर्रसर거 नहीं हो पाता हूं कि आप मुझे स्योग करेंगे कोमेंट्स करेंगे और अपने विचार भी मेरे साथ साजय करेंगे जैसे हमारी तीन नाडिया हैं जैसे मैं आपको सामने एक छोट असाद चित्र बना के दिखा देता हूं यह हो गया हमारा मेरुदंड यह हो गया हमारा मेरुदंड इसके अंदर यह नाड़ी हो गी हमारी पिंगला यह नाड़ी हो गी हमारी इडा इडा नाड़ी के अंदर यह हमारा चंदरस्वर और यह हमारा सूर्यस्वर यह ठंडा है यह गरम है देखे योग में कहा गया है जो योग के अंदर कहा गया है कि इडा और पिंगला और शुष्मना इडा पिंगला शुष्मना के यानिके हठ योग हा और ठा दोनों को मिलाने से ही योग बनता है यानि समादी की ओर हम जाते हैं तो हठ योग हा और ठा दोनों को मिलाने से ही हठ बनता है और शुष्मना जब हम इसके अंदर गमन करते हैं शुष्मना नाड़ी यह हमारी होगी तो शुष्मना नाड़ी है आपकी यह हमेशा शुष्पतावस्था में रहती है यह हमेशा बंद रहती है आपका यह हो गया यहां पे मूलाधार यह आपका मूलाधार चक्र हो गया यह जो मूलाधार चक्र है आपका यह सारा का सारा इसके अंदर पूरी सक्ती मुलाधार यह आपकी पूरी पूरी सक्ति यहां मुलाधार में समाई हुई है सोई हुई है अब मैं आपको छोड़ा सा एक उधारन बता देता हूं एक समझा के बता देता हूं कि हमारा जो यूर्नीरी के जो सिस्टम है अपने मुत्र का त्याग करते हैं यह मुत्र एक हमारा जो मुलाधार चकर है वह OH हमारे जब आपके ज्व intern के अंदर के जाती है लगता है तो पर तो आप यह जो सई से नहीं करते पाते हैं समानता है यह 24 ह्गों के अंदर 12 लिट्र के आसपास एक सःथान व्यक्ति का एक स्वश्ट व्यक्ति का डेट लीट्र के सपार यूरीन बनता है और यह सड़ियों का यहूरीन है इसके थोड़ा आतार पर पड़ा रहे जाता है वेच ख मताथ की बौटी सवह है लेकिन मुझे बताना पड़ेगा क्योंकि इसका कारण क्या है कि सबसे पहला जो कारण है हमारा जो मुलाधार है यानि हमारी गुदा रोग जो हमें होते हैं वह मुलाधार की विकृति के कारण होते हैं हमारे जो मुलाधार सही से उसके अंदर वर्क नहीं होता और वो शुद नहीं होता तो वो मुलाधार के अंदर हमारे ये विकृतियां आने लगती है तो इन विकृतियों को अगर हम इनके अंदर क्या-क्या रोगत्पन होते हैं जैसे मुलाधार अगर सही नहीं है तो इसके ब्होत बुरा हाल उनको कबज के से वह कबज क्या है से कार्विए क्रिषा कि में चार्व बहुत शरीयर में कम होगी तो ताकत भी उससे सरीयर में कम होती है। तो इसलिए मोलाध जो है उसको ताकतवर बनाना उसके अंदर पर्वेस करना अपने आसद्वार्ट जैसे हमारा सिद्धासन है शिद्धासन मोलध हार चकर जो है हमारा मुलाधार जब बादित होता है और पूरी तरह से यूरिन हम पास नहीं कर पाते हैं पैसाब हमारा पूरी तरह से खुल के नहीं आता तो क्या होता है हमारे जो हमारी कोशिकाएं हैं जो हमारे सरीर के अंदर हमारे हर्दे की को सिकाएं हैं लंक्स की को सिकाएं हैं हमारे ब्रेन की को सिकाएं हैं तो ये इनके अंदर दबाओ आ जाता है इनके अंदर दबाओ बनता है और जब इनमें दबाओ बनता है तो क्या होता कि ये हार्ट की जैसे हमारा हार्ट है जो हमारा हर्दे आकास है वो हमारे और हरन्तर हर में हम बात करते हैं वो कहीं और है क्यों किसी वीडियो में कर गार? तो इसके बादित होने से पूरी तरह सthose उरिन नहीं पास हो पाता हमारे सीर में द्रद होने लगते हैं आंखे कमजोर होने लगती है आंखों करो दोस्थी होने लगते हैं ओर प्रोब्लम हर दार्थ होने से उसकी वजी से हम पूरी तरह से अपने जीवन को सुचारू नहीं रख पाते तो योग के माध्यम से मुलाधार चकर को हम जागरित करें और इसके अंदर से धीरे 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 करके यह सक्ति जो है यहां पे मुलाधार की आपकी यह जो सक्ति है यह सक्ति है क्या यह मुलाधार चकर है क्या हम चकर किसको कहते ह यह एक हमारे सिराओं का गुच्छा है जो हमारी जो नसे हैं उनका यहां पर गुच्छ है जितने भी हमारे चक्र हैं जैसे मुलाधार है फिर स्वादिस्टान है फिर मनिपूर है फिर अनत है फिर विशुद है फिर आग्या है और फिर यहां पर हमारा सैसरार है यह हमारे जो चक्र हैं इन चक्रों में धीरें Дhiharne Widner करके हम ओपर की ओर Gabar legitim करते हैं और च्छोड़ओं यहां पर यहां पर मूला धार जो सकती हैं जो मैंने कुंडलनी कजिकर में इंटिकर सकती है कि मूला धार इतनी मोलतिक है हागा अगर अगर हैं कि हमारी जो कुंडली नी सकती है उसको कह आ गया है तो कुंडली नी सकती इतनी बारिक है जो किसी सरजेरी से अब कहते हैं बोलेजिताग वो तो ड्क्टर siehtั้ग सर्जेरी कारते उसमें तो दिखाईшी नहीं दिखाई देगी इसके लिए तो बहुत बड़ी दुर्बीन की आवश सकता है, बहुत बड़ी दुर्बीन हो जो इस चीज़ को देख सकें, तो ये जो कुंडली नहीं सकती है, ये धीरे, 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 जैसे जैसे इसके उपर आपका, जैसे मैंने बता इसको जागरित करने के लिए, इसमें आपकी म अश्वनी मुद्रा वज्रोली मुद्रा और पचिमोट अनसन और नौ डवांछ-सन तड़न गई जो आमारे यह यह डवी रπά्ट ऑपर हम दंगे और संइब और वापस मारता यह जैसे यह मुलादार की सकती है हमारे उपर के और फिर मारने लगती है तो यह जब इसके अंदर से जब यह दोनों नाड़ी यह हमारी जो जो हमारी पिंगला नाड़ी और यह हमारी इडा नाड़ी है यह यह दोनों नाड़ी जब धीरे इसके यह जागरित होने लगते हैं तो यह दोनो तो आदम विक्ति का योगी का कुंभा के सीध हो जाता है वह कुंभा कुसका बहुत लंबा हो जाता है तो साथियों मैं आपके सामने यह कहना चाहरा था कि यह जो सबसे मैं है यह आपकी मुलाधर सकती है सपोजकर जैसे आपने कोई building बनानी है और building के आपकी जो foundation है वह अच्छी नहीं होगी तो उसकी प्लियर बहुत जबरदस्त है आप देखा होगा मेट्रों पीलडर जब बढ़े थे रही कितना लोगों ने वजन रख्या और वह उसके जान्च की तो आपका जो मुलाधार है जब यह जागरित होगा तो यह धीरे-धीरे दूसे चक्रों के ऊपर आपसे जाने लग जाएंगे लेकिन सबसे पहला आधार आपका मुलाधार ही है आपको मुलाधार में ही प्रवेश करना पड़ेगा जब तक आप मुलाधार में प्रवेश नहीं करोगे जब तक उपर की और इनमें गमन नहीं कर सकते जब आपका मुलाधार शुद्ध होगा तो आपके एक तो जिन लोगों को ग्रिष्ट जीवन जीते हैं ग्रिष्टी में जिन लोगों की टाइमिंग वगेरा की दिकत होती है वह अपने लाइफ पार्टनर के साथ में पूरी तरह से समय नहीं बिता पाते चिड़ चिड़ा पनाता है उनके अंदर और दूसरी कमिया आती है तो इस मुल अधार की जो सकती है वह पूरी तरह से हमें यानि कि यह जो सकती है इसको यहां पर होता है रज और यहां पर होता है बीज तो यह जो बीज है यहां से धीरे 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 पर फुलित होता है इस पूरीत होता है और इस पूरीत होते होते यह यहां पर इसको जाकर सकती मिलते जैसे आप एक ब्रेक्स के जड़ में पाने डालते हैं और उसके ऽास्टी पत्तो तक उसके चोटी की पत्ते हैं उसके फल हैं उन सब तक वो ब्रेक्स पहूंच जाता है तो यह जो मूलाधार है इस मूलाधार से ही आपको शुरुवात करनी पड़ेगी योग की और योग को देखे जीने के लिए योग क्या है संसार का सर्वतम मार्ग मैं बार बार हर बार यह बात कहता हूँ कि योग जो है संसार का सर्वतम मार्ग है इस सर्वतम मार्ग को आप अपना आना चाहते हैं तो आपको पूरी तरह से इसको समर्पित होना पड़ेगा और आपको अपने अंदर सयम लाना पड़ेगा क्योंकि जब तक आपका सयम नहीं होगा जब तक इसमें काम्याभी नहीं मिलेगी तो सयम आप सबसे पहले क्या करें सबसे पहले आप अपने श आपके एंदर कोई विकार हो गई नहीं ना आपके आपको फूलने की जगह नहीं मिलती तो औनर ढम घ्रतिन एंदर cities तो इसके क्योंकर जो हमारा ऊद्र है जो मारा पेट यहां का आधा पूरा ऊंत्र multiplic 份ार। है इसका आधा निकान जो है वो जल के लिए आपको कम से कम एक घंटा बिताने के बाद आपको लेना हो और जो इसका वन थार्ड जो इसका एरिया बचा हुए वो हमेशा स्वास लेने के लिए खाली रहना चाहिए ये आपकी भरपेट की definition है सवेरे आप भरपेट भोजन लीजिए दुपैर को आप नौर्मल भोजन लीजिए और रातरी के समय आप हलका फुलका भोजन लीजिए कोशिश करिए कि आप हो सके तो दूद पी के सो जाए और दूद भी आपका पतला होना चाहिए लेकिन गार्णाद मेरे नजर में या इरवेद की नजर में ठीक नहीं हैójा आपको इसके ल750 ज thीक नहीं में तो आपको बहुत जादा वो लाब देगा और बहुत आपको उसके गुन होंगे तो मैं कहा रहे था कि यह जो आपका जो मुलाधार है इस मुलाधार को जगाने के लिए आपने जैसे मैंने बता इसे जब आप यह करेंगे तो आपका पेट साफ होगा अगर इससे भी आपका पेट साफ नहीं होता इसे भी आपको लगता है मेरा पूरी तरह से पेट साफ नहीं हुआ है तो आपको फिर हरड बहेडा और आमला इन तीनों का मिश्रण करके आप उसको पंसारी से ला सकते हैं या फिर अपने त्यार किया हुआ भी आप ला सकते हैं उसको आप या मिक्स दूद से भी ले सकते हैं अन्य था गरम जल से आप उसका एक चमच ले लीजिए सवेरे पूरी तरह से आपका पेट साफ होगा जब आपका पेट साफ होगा तो मुला धार में आपको बहुत ज्यादा साहिता मिलें जागरित करने में मुला धार आपका बहुत जल्दी से फार है से और उसके बाद पिर आप गरम जल जतना गरम आप पी सकें इतना गरम होना चाहिए जतना गरम सुगम तस आप पी सकें उतने करम जल को आप दो लिटर एक लिटर डेड़ लिटर जितना भी आप पी सकें उतना आप उसको एक जटके में पी जाएए और फिर उसको थोड़ा सा आगे जुके और बगैर हाथ डाले मुख में उसको जब आगे जुकेंगे तो वो पूरा पानी बाहर निकल जाएगा कुझल करिया कहते हैं सबसे पहला करम आता है कुझल करिया क्योंकि जब तक आपका शरीर शूद नहीं होगा जब तक आप योग में पारंगत नहीं हो सकते योग में आप योग मार्ग को अच्छी तरह से धारन नहीं कर सकते तो साथियों आप कुझल करिया का जब आप नि वादार की और जितने भी दोस पेट सम्मझ्दित S कियरी कर सकती होती है और उसमें अपंडिक्सि का उसके दोस भी से दीर दीरे खतम हो जाएगा आप पश्यमोतान आसन डेली करिए क्योंकि जब तक आप पश्यमोतान आसन और पवनमुक्तासन यह नहीं करेंगे तब तक आपको पूरी तरह से इसमें लाब नहीं होगा तो पेट के मल को साप करने के लिए पश्यमोतान आसन और आपका पवन जाने से पहले भी कर सकते हैं जल्पी के तो इसमें आपको भात होगा तो मुला-धार्चक्र जो है सबही वी केंद्र जॉह से हमारी सबही सक्तियों का रास्ता खुलता है वह हमारा मुला-धार चक्र है इस मुला-धार्चकर से दीरे sort तो सबसे पहले अगर आपका अच्छे दूसरी बात में यहां पर मेरे याद आगी वह भी कहना चाहरा हूं कि जब तक अगर आप योग मार्ग पे चलते हैं देखे योग भ्रस्ट योगी भूत दुख पाता है अगर आप योग को सुरू करते हैं तो फिर जीवन भर आप योग को छोड़ना नहीं पैसे तो कोई छोड़ता ही नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपके सामने ये बात खोल द अभ्यास करते हैं तो फिर आप उस अभ्यास को कभी बंद मत करिए अन्यतार भूत सारे रोग आपको फिर जहलने पड़ेंगे तो इसलिए अपने मुलाधार के अंदर आपको परविश्पाने के लिए मैंने जो आपके सामने किर्याइं रखें या हमारे इस का पहला भाग है नमुलाधार चकर पे और इस पहले भाग में मैंने आपके सामने यह सारी बाते रखें कि आप इसको किस तरह से जागरित कर सकते हैं इसमें कैसे आप परविश्प कर सकते हैं नित रोज का अभ्यास सवेरे जल्दी उठीए क्योंकि आप 24 गंटे काम काम रहते हैं आपके रहते हैं काल हमेशा हमारे पिछे पिछे फंदा लेकर घूमता ही रहता है क्यों कि क्यों कि हमारे अंदर इसे करने में यह नहीं कहते हैं लेकिन अपने सरीर के पर्तिया पार्लसी हैं सो लोगों में भी एक व्यक्ति योग नहीं करता अगर सो लोग हैं अमारे समाज में तो सो लोगों में से एक लोग भी एक व्यक्ति भी उसका प्रसेंटेज में नहीं आता हजारों में अगर आप जैसे मारे देश की 120 क्रोड या 130 क्रोड जिनसंग क्या है तो 120-30 करोड में एक करोड लोग भी डेली योग नहीं करते आप ये देख लो एक करोड भी जो या तो लोग पार्कों में जाते हैं चकर काटते हैं जैसे कोलोगा बैल चकर काटता रहता है अब चकर काटते हैं तो क्या होता है कि उनके जो नितम हैं, उनके जो गुटने हैं, बस ही निमेज काम होता है, भाई आपके लंक्स के अंदर काम होता है, आपके लंक्स की एक्सेसाइज होती नहीं, आपके जो आपके लिवर है, उसकी होती नहीं, आपका ब्रेन है, उसकी होती नहीं, तो आपको जब तक आप य आपने कानों को कभी देखा नहीं नहीं कान्ट आपको कभी तरफ की तरफ देखते हैं नहीं तो नहीं आप कभी यह सोचे चलो मैंने गुलाब जल डाले ना है कोई गरेलून उसका है मैंने गुलाब जल डालेना है या बहुए मैंने और चिडिया तो गई खाके आपके खेत को बाद में आप उसका जो उसके अंदर तूड़ा है जो उसका अवसेस बचे हुए है उनको इकटे करे जाओ ये सरीर आपका दुबारा आपको नहीं मिलना आज अगर आपने क्योंकर योवन एक बारी गया तो गया जवानी एक बारी गई तो गई प्राणी सरीर से गई तो गई देखो कमजोर पिंजरा कमजोर पिंजरा और जीन देहे यानिके कमजोर अगर आपका पिंजरा है तो उसम वहरा इस कि अंदर आत्मा सो हो यह पीक्लिकार के सब्सक्राइब नहीं है वाध्म चाह जाता है और अनंत काल तक जबतक हमारे मित्रो देखे गुरु का होना संसार में बहुत जिरूर इहां किंखेंग दौरदगे लिए को समफ्मी देखें कि इसे को जरूर है कि सकते हैं अपने सकते हैंगरु के दौर c आमीन का मनन कर सकते हैं गुरू के द्वारा ही आमीन पे चल सकते हैं तो इस पे चलने के लिए आपको गुरू की भूत बढ़ी आवसकता है आप अपने आसपास में देखिए आपके जो भी आपके संपर्क में हों आप एक अच्छा जो योग जानते हों जो आपके पूरे जितना भी आपके अंदर जो भी आपके अविल्यासाएं हैं जो भी आपकी इच्छाएं हैं योग में और आपके रोगों से आपको बचाने के लिए हाला कि हाज हर कोई व्यक्ति रोगों से देखे मैं सब की बात नहीं करता लेकिन अधिक तर लोग रोग से बचने के लिए योग में आते हैं अन्यता लोगों को आत्मा और परमात्मा से कोई लेना देना है ने अतम कल्यान के लिए योग में आए ऐसे ब्हुत कम लोग हैं तो जो थोड़ी होग वह जाने के लिए योग में आते इत्रदक में नत्मस तक हो जो योग को दारन करना चाहता है तो इसे एक ही सलोकुसे पता चल जाता क्या है कि जितना भी संसार में आप जो भी देखते हैं वह सब कुछ योग है योग के बल से ही ग्रहे नक्षयत्र यह जो भी है संसार के अंदर सब योग हुआ है आप एक छोड़ी सी बात और देखो आप क्योंकि योग जो है यह जो हमारा है यो क्रिया के नाम से आपके सामने में मोटिव यह यह कि हम आपके सामने उनीद रखें जो आपके लिए हैं कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम कुछ योग के माध्यम से आप लोगों को ज्यादा भी कहा देते हैं उसके लिए छमापरार्ति हैं लेकिन आपके फायदे की बात है वह अगर आपको थोड़ी कड़वी भी लगती है तो ल यहां दे आप अच्छा बोजन करिए मोटा बोजन करिए और जादस जादा कच्चा खाईए जैसे आप पका हुआ जो बोजन है वह आप जादस जादा जादस जादा करके 40% लीजिए और 60% कच्चा लीजिए जिसमें सलाद हैं फ्रूट हैं आप इस तरह के या आपके अंदर बड़ी खुसी आनंद और परमानंद के अनुबुति आपको होगी आज इसे मूला धार चकर के पहले भाग में हम यहीं पे विराम लेंगे और आप सब को परम्पिता परमात्मा की और से जो भी हमें सब कुछ संसार में देने के लिए एक दूसरे के लिए य जो उनके पास में जो कलाएं हैं उन कलाएं